So welcome back everyone, कैसे हो आप लोग? होपफुली बहुत बढ़िया होगे। मैं हूं आपका होस्ट प्रतीक। आज की इस video में मैं आपको बता दूंगा कि डबल डायमेंशन एरे को सबसे सिंपलेस्ट वे में कैसे सॉर्ट करना है। आपको पूरे मार्क्स जिससे मिल जाएंगे। देखिए, सिंगल डायमेंशन एरे क्या होता है, उसके अंदर एक ही रो के अंदर बहुत सारे एलिमेंट्स दिए जाते हैं, एक के अंदर ही बहुत सारे एलिमेंट दे दिए जाते हैं और उसको हम लोग सॉर्ट करते हैं using how many loops. Total आपके उसके अंदर यूज होते हैं आपके दो लूप, एक आपका सेलेक्ट करने के लिए और दूसरा किसके लिए, आपका सॉर्ट करने के लिए, इस तरीके से। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं डबल डायमेंशन एरे की, तो डबल डायमेंशन एरे क्या होता है, इसकी कॉपी हो जाती है, इसकी क्या हो जाती है, कॉपी हो जाती है। तो हम लोग जब भी कभी कोई भी सिंगल डायमेंशन एरे को यूज करने के लिए क्या करते थे, जहां पे एक स्टेटमेंट यूज करते थे, एक लूप यूज करते थे, डबल डायमेंशन के, के अंदर क्या हो जाता, उसी को हम लोग क्या कर देते हैं, डबल कर देते हैं। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, टोटल आपका सिंगल डायमेंशन एरे की अगर सॉर्टिंग के लिए हमें दो लूप चलाने पड़ते थे, तो डबल डायमेंशन एरे की सॉर्टिंग के लिए हम लोग क्या करेंगे, टोटल यहाँ पे चार लूप चलाएंगे। पहला बेसिक कंसेप्ट। अब कैसे किया जाए भाई, देखिए सिंपल सी एक चीज है कि आपके पास ऐसा कुछ हो जाए, यहाँ पे ये आपकी डबल डायमेंशन एरे है, मान लेते हैं साइज इसका जो आ जाता है एक दो तीन चार, इस तरीके से। आप क्या करो, इस एक एलिमेंट को सेलेक्ट कराओ, इसको आप क्या करो, सेलेक्ट करो और बाकी पूरी एरे से क्या करा दो, सर्चिंग करा दो। फिर उसके बाद क्या करो, दूसरे को सेलेक्ट कराओ, बाकी पूरी एलिमेंट से क्या करा दो, सर्चिंग करा दो। तीसरे एलिमेंट को सेलेक्ट कराओ, that means selection के लिए फॉर हमने क्या कर दिया, S R is equal to zero, S R is what, less than equal to आपका मान लेते हैं एम बाई एन की एक एरे है, एम कर दिया हमने और एस आर की वैल्यू हमने क्या कर दी, प्लस प्लस। ब्रैकेट को ओपन करेंगे फॉर कॉलम ऑफ आपका, अ, यहाँ पे एस सी कर देते हैं, सिलेक्शन का column, and selection column is less than equal to क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, एंड सिलेक्शन कॉलम की वैल्यू क्या कर दें, प्लस प्लस। इससे क्या हो गया, आपका एक एलिमेंट सेलेक्ट होने लगेगा। सेलेक्ट होने के बाद फिर अगला काम क्या करें, अगला काम जो यहां पे हो जाएगा, for r is equal to zero, r is less than क्या हो जाए, एम, और आर की वैल्यू हो जाएगी प्लस प्लस। ब्रैकेट को वापस से ओपन करेंगे, for column is equal to zero, column is less than कहां तक, एन तक, कॉलम की वैल्यू क्या हो जाए, प्लस प्लस। तो सिंपल सा यहाँ पे कंसेप्ट लग गया, क्या हो रहा है, एक एलिमेंट को हम लोग व्हाइट वाला जो लूप है इससे हम लोग क्या कर रहे हैं, एक एलिमेंट को सेलेक्ट कर रहे हैं, और ग्रीन वाले लूप से हम लोग क्या कर रहे हैं, कंपैरिजन। मतलब ये आउटर लूप क्या होगा, ये एक बार चलेगा, यहाँ पे ये एक बार चल के एक एलिमेंट को सेलेक्ट करेगा और हम क्या कर देंगे यहाँ पे पूरी सॉर्टिंग। बहुत सारे लोग के दिमाग में ये चीज आएगी कि सर इससे हमारी कॉम्प्लेक्सिटी क्या बढ़ जाएगी प्रोग्राम की। बिल्कुल टाइम आपका ये लूप थोड़ा ज्यादा लेगा, लेकिन सबसे सिंपल सी चीज है कि आपको कोई कंफ्यूजन नहीं करना है, कोई भसड़ नहीं मचानी है। सिंपल तरीके से आपका पूरा का पूरा प्रोग्राम जो है सॉर्ट होके आपके जितने मार्क्स के भी पूछा जाएगा पूरे नंबर मिल जाएंगे। ये एक सिंपल सी ट्रिक्स है। अब आगे क्या करना है, आपको ब्रैकेट ओपन करना है और ब्रैकेट के अंदर आपको कंडीशंस क्या है, कंडीशंस को मैं थोड़ी सी जगह लेके यहाँ पे बताने की कोशिश करूंगा। आपको वही कंडीशन लिख देना है और आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। यहाँ पे क्या लिखना है, इफ ए ऑफ आपका selected of R selected of C is greater than A of आपका आर इज टू सी। ये मैं किसके लिए बता रहा हूं, ये आपका असेंडिंग ऑर्डर के लिए, आपको सभी को पता है, केवल साइन चेंज कर देंगे तो आपका डिसेंडिंग। आप क्या कर दो, सिंपल से यहाँ पे स्वैपिंग कर लो, T is equal to A of S R is to S C, उसके बाद फिर A of S R is to S C is equal to आपका A of R is to C, उसके बाद फिर लास्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, A of R is to C is equal to T. यहां पे अब इसके बाद क्या करना है, इस पूरे के पूरे इसी कोड को उठा के छाप देना। मैं फिर बोल रहा हूं आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, कॉम्प्लेक्सिटी से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहां पे कैसे होने वाला है, केवल इसको ऐसे ही उठा के छाप देना पूरा का पूरा। आपका चेंज कर सकते हो आप साइन को जब भी कभी। सो एक सिंपल तरीका है, इफेक्टिव तरीका है किसी भी एरे को सॉर्ट करने के लिए। अगर आपको इसके ऊपर ड्राई रन भी चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, आप सभी लोग को ड्राई रन भी दे देंगे। So fine, all the best, thank you. Channel को सब्सक्राइब कर दीजिए। Till then take care, bye bye everyone.